कि आप प्रमोद प्रेमी जी के साथ उनके बहुत सारे गानों में मतलब आप नज़र आती हैं, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए क्या होता है, कुछ सिंगर लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं जो मतलब अच्छी मॉडल काम करती हैं, अच्छा काम करती हैं, बहुत ज़्यादा उसी मॉडल लोग को पसंद किया जाता है। तो उसमें से शायद मैं उनको पसंद हूँ अच्छा काम के प्रति, तो हमें चूज़ करते हैं। मेरा देवर बहुत कसाई है, हमको बेलना से मारता है। कोई वाइफ अपने हस्बैंड को जब तेल लगाती है या उनका सेवा करती है तो बहुत प्यार से सेवा करती है, तो मतलब प्यार आता है, हँसी भरता है।
आता है कि pawan singh जी के द्वारा बहुत सारी चीज़ें डिमांड की जाती है जो कि कितनी मतलब जो मतलब न्यू कमर्स जो रहती हैं लड़कियां या फिर मॉडल, जो कि कहीं पे जाकर मना कर देती हैं, तो आप मतलब किस हद तक आप उनका डिमांड फुलफिल कर सकते
तो हम मर जाएंगे लेकिन कभी ऐसा काम करके हम आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि हमारे मम्मी पापा यहाँ बहुत ही मेहनत से भेजे हैं। जी बिल्कुल, हम जाएंगे तो टैलेंट पे जाएंगे ना, लेकिन ये गलत काम करके जैसा अभी चल रहा है आज के तौर पे, तो ऐसा करके मैं कभी नहीं जाऊंगी।
हैं? जी नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24, मैं वेद सिंह। जैसा कि आप सभी को पता है कि भोजपुरी का जो लोकप्रियता है दिन प्रतिदिन बढ़ते चला जा रहा है, ना ही सिर्फ बिहार में, ना ही सिर्फ झारखंड में, ना ही सिर्फ यूपी में, और भी अदर्स स्टेट में के लोग मतलब भोजपुरी को बहुत अच्छे से मतलब सुन रहे हैं और पसंद कर रहे हैं। तो इसी सब तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जो कि आ, मतलब बिहार में उनका अच्छा खासा नाम है और अच्छे खासे लोग मतलब इनको पहचानते हैं, मॉडल हैं, तो इनका नाम है शिवांगी साहू जी। पहले तो स्वागत है मैम आपका।
नमस्ते, प्रणाम। Eknews24 देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा शिवांगी साहू का प्रणाम।
मैम, जैसा कि अक्सर देखा जाता है कि आप प्रमोद प्रेमी जी के साथ उनके बहुत सारे गानों में मतलब आप नज़र आती हैं, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए क्या होता है, कुछ सिंगर लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं जो मतलब अच्छी मॉडल काम करती हैं, अच्छा काम करती हैं, बहुत ज़्यादा उसी मॉडल लोग को पसंद किया जाता है। तो उसमें से शायद मैं उनको पसंद हूँ अच्छा काम के प्रति, तो हमें चूज़ करते हैं।
आ, जैसे कि एक आपका एक फेमस गाना था बेलनवा खींच के, ऐसा कुछ नाम था उसका, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी?
एक्चुअली ये लोकगीत सॉन्ग होता है, नोक-झोंक हम लोग का होता है। अ, जैसे देवर होते हैं तो देवर अ, बेलना से खींच के मतलब बता हम हमारा अ, भाव होता है कि मेरा देवर बहुत कसाई है, हमको बेलना से मारता है, ऐसे ही।
और पीवा पे हंसी बरेलो ऐसे करके एक गाना था आपका। अ, असल में प्रमोद प्रेमी जी ऐसा क्या मतलब उस समय गाने के समय किए थे कि मतलब आपको उन पे हंसी आ गया था और इस तरह का नाम था?
नहीं, एक्चुअली क्या होता है, जब कोई वाइफ अपने हस्बैंड को, उसमें वाइफ हस्बैंड का दिखाया गया, तो कोई वाइफ अपने हस्बैंड को जब तेल लगाती है या उनका सेवा करती है तो बहुत प्यार से सेवा करती है, तो मतलब प्यार आता है, हंसी भरता है, यही है उसमें वही दिखाया गया है।
और मेरा एक और क्वेश्चन रहेगा मैम आपसे, जैसे कि अभी आप भोजपुरी इंडस्ट्री में हैं, अभी आप भोजपुरी इंडस्ट्री में शुरुआत की है, अभी फ़िलहाल प्र-, अ, प्रमोद प्रेमी जी के साथ काम कर रही हैं, आगे चल के आपको मन में कहीं ना कहीं मन में होगा कि कभी मौका मिले तो खेसारी लाल यादव जी के साथ करे काम और फिर Pawan Singh जी के साथ करे काम, तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जी बिल्कुल। अब देखिए हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री के तो वो लोग शेर हैं, पवन पवन जी, खेसारी जी, तो हर किसको काम करने का मन नहीं करेगा, किसका इच्छा नहीं रहेगा। तो मेरा भी इच्छा है और बहुत दिल से मन है कि एक ना एक दिन हमको ये कंफर्म है कि एक ना एक दिन तो वो लोग हमको ज़रूर पूछेंगे।
अच्छा चलिए, अगर मान लीजिए कि अगर Pawan Singh जी आपको अगर मौका देते हैं आगे अपने साथ काम करने के लिए, लेकिन सूत्रों के हवाले से ऐसा खबर भी आता है कि Pawan Singh जी के द्वारा बहुत सारी चीज़ें डिमांड की जाती है, जो कि कितनी मतलब जो मतलब न्यू कमर्स जो रहती हैं लड़कियां या फिर मॉडल, जो कि कहीं पे जाकर मना कर देती हैं, तो आप मतलब किस हद तक आप उनका डिमांड फुलफिल कर सकती हैं?
हाँ बिल्कुल, अ, ये बात आपने बहुत अच्छा पूछा और ऐसा बिल्कुल होता है इस लाइन में, बहुत ज़्यादा होता है। अ, लेकिन मेरे सामने भी ऐसा आया है, ऑप्शन मेरे भी सामने आया है, लेकिन मैं उसी के तरफ जाती हूँ जहाँ मेरे घर वाले जहाँ से संस्कार दिए हैं और जैसे संस्कार दिए हैं, तो ये संस्कार पे भी डिपेंड करता है। तो हम मर जाएंगे लेकिन कभी ऐसा काम करके हम आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि हमारे मम्मी पापा यहाँ बहुत ही मेहनत से भेजे हैं।
तो कहीं ना कहीं Pawan Singh जी, जिनको कि हम लोग पावर स्टार के नाम से जानते हैं, सबका दिलों में मतलब दिलों इच्छा होती है कि उनके साथ एक मौका भी मिल जाए, जो कि एक सॉन्ग या फिर एक मूवी में उनके साथ दिखने का स्क्रीन पे मौका मिल जाए, तो क्या आप मतलब वैसा मौका आप खो देंगी फिर?
हाँ जी बिल्कुल, हम जाएंगे तो टैलेंट पे जाएंगे ना, लेकिन ये गलत काम करके जैसा अभी चल रहा है आज के तौर पे, तो ऐसा करके मैं कभी नहीं जाऊंगी।
तो आ, अच्छा एक चीज़ और, आ, आपको Pawan Singh जी कैसे लगते हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइएगा।
पवन जी बहुत ही अच्छे लगते हैं, उनके गायकी में माँ सरस्वती जी का वास है और हर चीज़ बहुत अच्छा है। अब फैमिलियर हर किसी में नोक झोंक झगड़ा उगड़ा तो होता है, तो वो उनका आपसी मैटर है, बाकी तो सब कुछ ठीक है।
और थोड़ी बहुत खेसारी लाल यादव जी, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं दिलो इच्छा होगी कि उनके साथ भी अगर मौका मिले तो काम किया जा सके, वो कैसे व्यक्ति लगते हैं आपको?
बहुत अच्छे। एक बार हमारे हाँ खेसारी जी के साथ हमको इवेंट करने का मौका मिला, तो वहाँ पे जैसे वो बिहेव किए तो ऐसा नहीं लगा कि हम लोग पहली बार मिले हैं। बहुत अच्छे से बात करना और पूछना कैसे हो, ये सब बहुत अच्छा लगा हमको।
तो कहीं ना कहीं अभी आप सुन रहे थे शिवांगी साहू जी का। जैसे कि आप सभी को पता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री जिसमें नाम और शोहरत दोनों होती है, तो कहीं ना कहीं बहुत बार क्या होता है कि लड़कियों को वहाँ एक मुकाम तक पहुँचने के लिए बहुत सारे चीज़ मतलब दाव पे लगाने पड़ते हैं, बहुत सारे चीज़ में कंप्रोमाइज़ करनी पड़ती है। तो इन्हीं सब तमाम मुद्दों पे शिवांगी जी का कहना था कि अगर आगे बढ़ना है तो अपने दम पे बढ़ेंगे, अपने टैलेंट के दम पे बढ़ेंगे। अगर उस तरह का अगर कोई अगर सामने से अगर वैसा अगर बोले भी तो उसे बस वहाँ पे ही मना कर दूँगी, क्योंकि जो भी हैं हम अपने दम पे हैं और अपने टैलेंट के वजह से हैं। तो और भी ऐसे तमाम खबरें देखते रहने के लिए आप देखते रहें Eknews24। मैं वेद सिंह सहयोगी गांगुल के साथ पटना।